हमारे महान महाराष्ट्र राज्य में पुणे, महान पुणे शहर में एक मैथमेटिक्स का प्रतिष्ठान है, भास्कराचार्य प्रतिष्ठान मैथमेटिक्स का। वहाँ पे समर वेकेशन, विंटर वेकेशन में फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है मैथमेटिक्स के ऊपर। कोई भी बच्चा हो, कहीं का बच्चा हो। इस बच्चे को फिर हमने पूना भिजवाया, भास्कराचार्य प्रतिष्ठान। वहाँ गया, बड़ा एक्सपोजर मिला। दुनिया के सारे मैथमेटिक्स ओलंपियाड के बच्चे पहले पूना से आया करते थे, मतलब परसेंटेज ज़्यादा था। वहाँ के टीचर सब एक्सपर्ट टीचर हैं। लड़का का कॉन्फिडेंस जगा और वो प्रायः हम लोगों के घर आया करता था और अपना स्कोर कार्ड बताता था, फिर उसको हम लोग फर्दर गाइड करते थे और अभिनव का बड़ा हाथ रहा उसको गाइड करने में। खैर, जैसा होता है आमतौर पर, अब उसका महत्वाकांक्षा बढ़ गया, अब वो आईआईटी जाके दम लेगा। कोटा गया, कोटा में तैयारी किया, चलो किसी कारण से पिछले साल होना था, नहीं हुआ, फिर डिस्कशन हुआ, हमने टेस्ट लिया, बच्चा काफ़ी इम्प्रूव कर चुका था। अब एक लिप की बात थी जो हिमालय पहाड़ पे होता है कि लाखों लोग यहाँ पहुँचते हैं, लास्ट लिप जो लिया वो महान हो गया। फिर लड़का ने रिपीट किया और अभी जैसे हमें पता चला है कि आईआईटी कानपुर में मेटलर्जी डिपार्टमेंट में है, मिश्रा जी का लड़का। तो इस तरह की घटनाएं हैं जो मुझे इतनी खुशी देती है। ऐसे इस साल जो कई ऐसे बच्चे किए हैं, उसमें एक श्री घोषाल साहब जो कलकत्ता में आजकल हैं, पहले मुंबई में रेलवे में हुआ करते थे, उनके बच्चे घर पे आए, ये सारे किताब का एक एक सेट खरीद के हमने दिया और ही वॉज सो हैप्पी। अभी उनका लड़का खड़गपुर आईआईटी में है, तो वो खुशी का आलम नहीं रहा, क्योंकि ना तो कभी उन्होंने सोचा था और ना कभी इस तरह की बात उनको हुई थी। हमारी ट्रेन में मुलाकात हुई थी। ऐसे सैकड़ों कहानी है, बट मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस लेटेस्ट था वो मैंने शेयर किया, ये बताने के लिए कि कैंडिडेट टू कैंडिडेट इस किताब में बताया गया रास्ता कि अगर कैसे जाना है, देर आर डिफरेंट वेज, फिर भी उसको मंत्र के रूप में देखेंगे तो फिर उसमें ये होगा। और ऑफ कोर्स जैसा आप सब जानते हैं कि अपने घर में जितने बच्चे थे, क्योंकि मैं एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर से मिला था, उन्होंने एक बात हमें बताया था कि सिन्हा साहब मैं आईटीएन हूँ, अब मैंने दुनिया का बहुत बड़ा काम किया है। हमने कहा क्या काम किया आपने? कहा मैं अपने खानदान के, अपने रिलेटिव के सात बच्चे को आईआईटी भेजा। तुरंत दिमाग ठनका मेरा, अब मैं सात तो क्या, सात सौ तो क्या, सात हज़ार तो क्या, सात लाख तो क्या, करोड़ों को आईआईटी भेजूंगा। कहने का मतलब यह है कि इस तरह के बातों से हमें भी प्रेरणा मिली और मेरा भी जो है आँख खुला कि इस तरह से अगर हम कुछ करें जो आम बच्चे भी अच्छे जगह जाएं, आईएएस बने। आईएएस का भी बहुत कहानी है। भागलपुर के हमारे रिश्ते में मामा श्री अजीत कुमार मिश्रा जी, जो इंग्लिश के प्रोफेसर थे वहाँ यूनिवर्सिटी में, बड़ी मानते थे हमको। उनको बच्चे को दोनों को मैंने बचपन में पढ़ाया था। दोनों अभी आईएएस हैं, आईआरएस हैं, सुन के बड़ी खुशी लगती है। लेकिन यहाँ पे एक बात बोलना ज़रूरी है, बच्चों का तो बाद में बात करेंगे, कि अजीत मिश्रा जी अभी गुजर गए हैं, वो हमारे रिश्ते में मामा लगते थे। उनका सोच था कि दूसरों का मदद करो। और हमें भी याद है कि हमारी भी जब असफलता और एडवर्स सिचुएशन होता था तो वो बड़ी हौसला दिलाते थे, बोलते थे अनादि तुम कहीं और के लिए बने हो, तुम कहीं और कोई जगह तुम्हारा इंतजार कर रहा है। तो स्पेशली मैंने बताया नहीं, स्पेशल चैप्टर किताब के शुरू होते ही मैंने वो चैप्टर डाल दिया है। अगर असफलता आपके हाथ लगे और एडवर्स सिचुएशन हो, एडवर्स रिजल्ट आए, तो आपको क्या करना चाहिए। आपको खाली will power बढ़ाना है और आगे बढ़ना है, पीछे मुड़ना नहीं है। वो खासम खास चैप्टर आपके लिए उसमें मैंने लिखा है। तो यहाँ कहने का मतलब ये था खाली, ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंस है जो है, लेकिन हमने सुना अभी उन दोनों बच्चों में एक के बारे में अभी सुना, मैं भागलपुर गया था अभी, कि उनके यहाँ जो न्यूज़पेपर और मैगजीन जो बच्चा डालता था वो पहले हमारे घर में किराएदार हुआ करता था। उस बच्चे को अजीत बाबू का लड़का क्या बोलता है सुनिए ध्यान से, ये सब के लिए है। जब उसको कंपटीशन सक्सेस रिव्यू का मैगजीन देता था और फ्रंट पेज पर आईएएस टॉपर का फोटो छपता था, तो वो कहता था बोधमनी।